personalyear नंबर्स की सीरीज में बारी आ गई number7 और number8 की। अगर आपका personalyear7 निकला है या 8 निकला है तो ये आने वाला साल आपके लिए क्या चेंजेस लेकर आएगा। वेल, बिगिन करूं उससे पहले जल्दी से आपको personalyear नंबर निकालना बता देती हूं अगर आपने मेरी पुरानी वीडियोस नहीं देखी हैं तो। अभी तक जो मैं कवर कर चुकी हूं वो personalyear number 1, 2, 3, 4, 5 एंड 6 ये कवर कर चुकी हूं और इसके साथ पूरा 2025 का एक कॉमन लेखा जोखा वो भी मैं कवर कर चुकी हूँ। तो personalyear कैसे निकालना है अपना एग्जाम्पल दूंगी, जल्दी से दूंगी, समझ आ जाएगी अच्छे से आपको।
I'm a mother, teacher, guide and a friend, and these are my life lessons. I'm Dr. Neeti Kaushik and welcome to my channel Nitty Gritty with Dr. Neeti Kaushik.
तो सबसे पहले आपको देखनी है आपकी Date of Birth और मंथ ऑफ बर्थ, यानी आपको दो चीज़ों की जानकारी होनी ज़रूरी है, आपकी जन्म की तिथि और मंथ कौन सा है। जैसे मेरा एग्जाम्पल दे रही हूँ 21 November, तो 2 + 1 + 1 + 1, 2 + 1 21 का हो गया, 1 + 1 नवंबर का हो गया। अब मैं देखना चाह रही हूँ 2025 कैसा जाएगा, तो 2025 का सिर्फ 25 लेंगे हम, 25, तो 2 + 5। अब अगले साल का कैलेंडर खोलूंगी और देखूंगी मेरी अगले साल बर्थडे कौन से डे को है, और मेरी बर्थडे आ रही है Friday को, और Friday का नंबर क्या है, 6, तो मैं इसमें ऐड करूंगी नंबर 6। हर एक डे का एक अलग नंबर है और वो ये नंबर आपके सामने है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आपके लिए आसान रहे कैलकुलेट करना, आपका या आपके परिवार में किसी का भी। अब इसका टोटल हम कर रहे हैं तो बन रहा है 18, और 18 का मतलब 1 + 8 9, 9 मेरा अगले साल का personalyear नंबर है। अब बहुत से लोग कहते हैं मैम अगर हम इसको टोटल ऐड कर दें तो तब भी सेम ही आएगा, 21 + 11 + 25 + 6 करोगे तब भी सेम आएगा, 63 आएगा, तो भी 9 ही आएगा। तो आप किसी भी फॉर्मेट में कर सकते हैं, सिंगल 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 डिजिट करके टोटल करना ज़्यादा आसान है और इजी है। अब यही वीडियो को पॉज कर लीजिए, आप अपनी कैलकुलेट कर लीजिए। तो अगर आपकी Date of Birth के बेसिस पे अगले साल number7 या 8 आ रहा है तो ये वीडियो आपके लिए है, या आपके परिवार में किसी का आ रहा है तो ये वीडियो आपके लिए है। और अगर कोई और आ रहा है 8 से पहले तो आप मेरी पुरानी वीडियोस में जाकर उसको आराम से देख सकते हैं। अब सवाल ये आता है मैम फलाने ने ऐसा बताया, फलाने ने ऐसा बताया। मैं आपसे जो शेयर करती हूँ, मैं अपनी पर्सनल एक्सपीरियंसेस और इतने सालों की 20 से 25 साल से तो हो गए इसी मेथड को यूज़ करके और एग्जैक्टली वही सेम आंसर्स पे आते हुए, तो मैं इसी को यूज़ करती हूँ और इसी पद्धति से मैंने चेंजेस होते देखे और इस चैनल पे बहुत सारे लोगों ने आके उसके बारे में बताया है कि कैसे लाइफ में चेंजेस आए। चलिए जी स्टार्ट करते हैं। नमस्ते, welcome to Nitty Gritty with Dr. Neeti Kaushik and thank you so much for this beautiful abundant family. तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले गुरु दक्षिणा की जरूरत है, और वो गुरु दक्षिणा क्या है? वो गुरु दक्षिणा है आपका सब्सक्रिप्शन और आपका इस चैनल को सब्सक्राइब करना, प्लस वीडियो को लाइक करना और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना। तो thank you so much for this guru dakshina. तो अब स्टार्ट करते हैं। अगर आपका नंबर personalyear7 आया है तो किस तरह की जिंदगी आपकी होने वाली है। मतलब एक अलग सा मुझसे पूछो ना तो मुझे एक बहुत इनहेरेंट अंदर से एक सुकून और खुशी मिलती है जब number7 आता है। तो जब मेरा personalyear number7 आया था तो मुझे ऐसा लगा था कि क्या कमाल के चेंजेस आए। तो सबसे पहले कीवर्ड्स देख लेते हैं कौन से हैं। पहला कीवर्ड स्पिरिचुअल इनसाइट्स। आपको पहली चीज तो ये ऐसे लगने लगेगी कि अचानक से रोशनी हो गई, आप स्पिरिचुअली जिस अंधेरे में थे निकल के बाहर आ गए। दूसरी चीज इंट्यूशन आपकी बहुत बहुत स्ट्रांग होगी। तीसरी चीज, इस साल आप कुछ चीजों को लेट गो करोगे। चौथी चीज, आप इस साल बहुत सारी नई डिस्कवरीज, नई अंडरस्टैंडिंग, नई नॉलेज गेन करना, उस पर काम करोगे। और ये वाला साल स्पेसिफिकली बहुत अच्छा होने वाला है किस किस के लिए? जितने भी स्पिरिचुअल हीलर्स हैं, जितने भी टैरो कार्ड रीडर्स हैं, जितने भी एस्ट्रोलॉजर्स हैं, जितने भी हीलिंग मोडालिटीज़ के साथ काम करते हैं, दूसरों को हील करते हैं, दूसरों के लिए उनकी ज़िंदगियों को बदलना चाहते हैं, चेंज करना चाहते हैं, बेटर करना चाहते हैं, अगर आपका number7 बाई चांस आ रहा है तो कंग्रेचुलेशंस, आपका लेवल इस साल डेफिनेटली एक नेक्स्ट लेवल का होगा। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, उसकी बदौलत आप परेशान होगे या उसकी बदौलत आप एनलाइटनमेंट अपने आप को फील करोगे। इस साल आप बहुत से क्वेश्चंस के आंसर्स ढूंढोगे और वो आंसर्स आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। ऐसा क्यों होता है रिश्तों में, ऐसा क्यों होता है लाइफ के साथ, ऐसा क्यों होता है आपकी ज़िंदगी के साथ, ऐसा क्यों हो रहा है या किसी और की लाइफ में इस तरह की चीज़ें क्यों हो रही हैं, इन सब के आंसर्स आपको बखूबी मिलने वाले हैं बिकॉज आप डेप्थ में गोता लगाओगे इस साल। किसकी डेप्थ में गोता लगाओगे? स्पिरिचुअल नॉलेज की डेप्थ में गोता लगाओगे। आप नए क्लासेस, नए कोर्सेज, नया कंटेंट, ऑकल्ट साइंसेस से रिलेटेड किसी ना किसी फील्ड से जुड़ोगे। आपके लिए बहुत सिंपल सा सोल्यूशन है, बहुत सिंपल सा सजेशंस हैं, बहुत सारी selfhelp बुक्स जो हैं उनमें से जिसके साथ कनेक्ट हो रहे हो, इंट्यूशन कैसे बेटर करनी है, माइंडसेट पे काम कैसे करना है, अपनी एटीट्यूड और रवैये को कैसे चेंज करना है, मनी के प्रति हमारी लाइफ में क्या चेंजेस आने चाहिए, किस तरह हम मनी को देखते हैं, किस तरह एक्सेप्ट करते हैं, किस तरह से डील करते हैं, वहां से लेकर मेडिटेशन से लेकर एक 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 एरिया जो भी आपको किसी भी तरफ अट्रैक्ट करता है, उस एरिया के लिए जितना ज़्यादा आप पढ़ते चले जाएंगे, जितना ज़्यादा आप उसमें गोता लगाएंगे डेप्थ में, उतना ही ज़्यादा आप अपने आप को एनलाइटन पाएंगे इस साल के एंड तक। इस साल आपकी इंट्यूशन एक अलग लेवल की होगी, बहुत स्ट्रांग होगी, बहुत हायर लेवल की होगी, तो अपनी इंट्यूशन को कायम रखना है। जब जब आपको लगने लगे इंट्यूशन में थोड़ा सा भी डिप आ रहा है, तो ऐसे में आप अपनी इंट्यूशन को दो क्रिस्टल्स के साथ वापस से बढ़ा सकते हो, और वो सबसे पहले है लेब्राडोराइट। तो लेब्राडोराइट का टम्बल, लेब्राडोराइट का ब्रेसलेट या लेब्राडोराइट का पेंडेंट, इनमें से कोई भी फॉर्म लेकर आप उसके साथ हर रोज मेडिटेट कर सकते हो, आपको बहुत बहुत फायदा होगा। कोई फॉर्म ऑफ मेडिटेशन आप कर स-, ले सकते हो। इसके साथ साथ में आप एज्यूराइट, एक बहुत ही ब्यूटीफुल क्रिस्टल है, स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए जो इसमें से किसी भी फील्ड के साथ जुड़े हुए हैं। जब जब वो इस क्रिस्टल के साथ जुड़ेंगे वो अपने आप को हायर लेवल पर पाएंगे ही पाएंगे। इसके अलावा एक ब्लू काइनाइट भी है जो आपकी इंट्यूशन को बहुत स्ट्रॉन्ग करेगा और साथ में आपके क्लियर थॉट्स और डाउनलोड्स के लिए भी हेल्प करेगा।
तो आप ब्लू कायनाइट को भी अपनी लाइफ का पार्ट बना सकते हैं। जब जब आपको लगे आपको इंट्यूशन की सख्त ज़रूरत है, अलाइंड इंट्यूशन की सख्त ज़रूरत है या डाउनलोड्स की ज़रूरत है, आपके लिए कुछ स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस को स्टार्ट करना इस टाइम पे बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि उससे आप कंटिन्यूटी और अपने आप को एक, मैंने कहा था ना शुरू में, नेक्स्ट लेवल पे पाएंगे, वो सब हो सकता है। जैसे कि स्क्रिप्टिंग, जैसे कि जर्नलिंग, जैसे कि राइटिंग। जल्दी ही मैं जर्नलिंग का एक कोर्स लेकर आऊँगी, वर्कशॉप लेकर आऊँगी, जिससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। और हाँ, अगर आप चाहते हैं कि कैसे थ्रू स्क्रिप्टिंग और कैसे थ्रू 1111 पोर्टल को यूज़ करते हुए मैंने अपनी लाइफ को 3 साल में चेंज किया, तो उससे रिलेटेड वर्कशॉप्स मेरी लाइव हो गई है। अगर आप चाहते हैं तो आप उसको ज़रूर एनरोल करके उसका हिस्सा बन सकते हैं, जो कि पोर्टल 1111 पोर्टल है, जो स्टार्ट होगा 11/11 को, 11 नवंबर को, और कंटिन्यू करेगा 12 दिसंबर से पहले, यानी 11 दिसंबर तक। तो ऐसे में पूरे 1 मंथ का टाइम है और उस 1 मंथ में आप इस पोर्टल को यूज़ करके अपनी लाइफ में अगेन चेंजेस कर पाएंगे। उसकी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगी, आपके लिए फ़ायदा रहेगा। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो शायद आपको अच्छी ना लगे, आपको ऐसा लगने लगेगा कुछ दोस्त, कुछ हमसफर जिनके साथ बहुत प्यारा सा रिश्ता था बहुत सालों का, वो छूट गए। और उसकी बदौलत एक ही रीज़न होता है, जब हम एक कहते हैं ना नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं अपनी लाइफ के, हम थोड़ा सा अलाइन होते हैं अपने लाइफ के पर्पस से, तो कुछ ऐसे लोग पीछे रह जाते हैं जिनका समय अभी नहीं है। जैसे वो कहते हैं ना, बाग में बगिया में फूल खिलते हैं, कुछ तो फूल ऐसे होंगे जो लगने के 15 से 20 दिन में ही खिल जाएंगे, और कुछ फूल ऐसे होंगे जो 20-25 दिन बाद खिलें, और कुछ फूल ऐसे भी होंगे जो ऑलमोस्ट जब कहते हैं ना सर्दी खत्म हो रही होगी तब खिलने पे आएंगे। तो ऐसे ही आपकी लाइफ में भी कुछ लोग हैं जो आपसे छूटेंगे, क्योंकि उनका समय अभी नहीं है अलाइनमेंट का, स्पिरिचुअल अवेकनिंग का या स्पिरिचुअली आगे बढ़ने का। वो अभी भी दुनिया की भीड़ भाड़ में मेरा तेरा उसका इसका ऐसा वैसा उन सब चीज़ों में अभी भी पड़े हुए हैं। तो ऐसे में आपको ऑप्टिमिस्टिक रहना है, उस तरफ जो छूट गया, जो चला गया, जो चली गई, उसको सोच के दुखी नहीं होना है। रादर ऑप्टिमिस्टिक ये होना है कि जो आगे मेरे सामने भगवान ने रास्ता रखा है वो बहुत ही ब्यूटीफुल है, चीज़ें बहुत ब्यूटीफुल हैं और बहुत कुछ अच्छा आ रहा है। जितने भी सडन शिफ्ट्स आएंगे, जितने भी सडन चेंजेस आएंगे, उनको एम्ब्रेस करो, उनको स्वागत करना, उनको हैप्पीली कहना मोस्ट वेलकम, मैं रेडी हूँ आगे की जर्नी लेने के लिए, तो परेशान नहीं होना। दूसरी चीज़, क्योंकि जब हम किसी नई चीज़ को समझने लगते हैं, किसी नई पद्धति में घुसने लगते हैं, किसी नए आस्पेक्ट में जाने लगते हैं, तो ऐसे में हो सकता है आपको लगे कि सीख तो रहा हूँ पर वो प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंट नहीं हो पा रहा या नहीं हो पा रही। तो ऐसे में आप ये सोच कर चलिएगा, जो भी कुछ आप सीख रहे हैं उसको साथ साथ प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करना भी शुरू करिएगा। थोड़ा सा ओवरवेलमिंग कुछ डेज के लिए लग सकता है, बट बिलीव यू मी, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है जो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। इसकी बदौलत जो आपकी लाइफ में 360 डिग्रीज चेंज होगा ना, वो उसका कोई कोई भी कंपैरिजन किसी चीज़ से भी नहीं है। पैंतीस साल की एक बहुत प्यारी सी एक कहते हैं ना हाई लेवल पर जॉब करने के बावजूद भी जो ये स्पिरिचुअल अलाइनमेंट की जर्नी में अब घुसते हो ना, उसके बाद आपको ऐसे लगने लग जाता है आप कहाँ थे इतने साल तक और आपने इतने साल पहले ये सब प्रैक्टिसेस शुरू क्यों नहीं की। आपको अपनी इंट्यूशन को ट्रस्ट करना है। दूसरी चीज़, आपको समय समय पर ब्रेक्स लेने हैं, क्योंकि जब हम स्पिरिचुअली लाइफ में आगे जाने लगते हैं तो बहुत बार हम ओवरवेलम हो जाते हैं। तो आपको देखना है कि इस पूरे साल में एटलीस्ट चार से पांच बार आप स्पिरिचुअल रिट्रीट्स रहेंगे। समय समय पर आप नेचर के साथ जुड़ेंगे, आप समुद्र किनारे जा सकते हैं, आप पहाड़ों पे जा सकते हैं, आप पानी के झरनों के पास जा सकते हैं, आप आपको जो भी नेचर से ऐसी चीज़ जो कनेक्ट कर रही है, तो दुनिया की भीड़ से निकलकर जो नेचर की भीड़ है वहां पर जाना है और वो जो नेचर ने दिया है उसके साथ समय बिताना है, ताकि आप बहुत जल्दी से रिजुविनेट हो पाएँ और अपनी सेम एनर्जी में वापस से घुस सकें। और आपको एक ब्रिज का काम करना है स्पिरिचुअल और मटीरियलिज्म। तो स्पिरिचुअलिटी और मटीरियलिज्म का जो ब्रिज है, दोनों की ज़रूरत है हमें, इसकी भी है और इसकी भी है। ह्यूमन बींग्स है ना हम, तो जब हम ह्यूमन बींग्स की फॉर्म में आए हैं तो इस दोनों का जो ब्रिज जोड़ता है एक दूसरे के साथ, इसके साथ आपको भी जुड़े रहना है। तो आपको ये नहीं कहना मैं इसको पूरा छोड़ के क्या मैं मतलब पहाड़ों में जाके संन्यासी हो जाऊं, नहीं, ये बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि आप जिस पर्पज़ के लिए आए हो उन दोनों को अलाइंड रखना है। आपको दुनिया में रहते हुए अपने आप को एक लेवल ऊपर लेकर आना है और इसके लिए ये सिंपल छोटी छोटी प्रैक्टिसेस जो आप आप स्टार्ट करेंगे आने वाले साल में, यही आपको आगे लेकर जाएंगी। अब मैं आ जाती हूँ इस चीज़ पे कि आपको क्या नहीं करना है। तो सबसे पहली चीज़, ओवर एनालिसिस आपको नहीं करना। सात नंबर जब केतु की बात करता है ना, वो हर चीज़ की डेप्थ में जाते हैं, गोता तो लगा ही रहे हो ना, तो छोटी छोटी भी चीज़ें अगर आपके साथ हो रही हैं तो आप उनको ओवर एनालिसिस नहीं करोगे। मतलब वो कहते हैं ना च्युइंगम की तरह उसको बड़ा बड़ा इलास्टिक की तरह बार बार नहीं खींचोगे, बार बार मथनी नहीं चलाओगे, तो आपको एनालिसिस से बचना है, ओवर एनालिसिस से बचना है। दूसरी चीज, आपको ओवर थिंकिंग से बचना है। तीसरी चीज, आपको ओवर डाउटिंग से बचना है। तो ऐसे में ये मत करिएगा कि मैं चेक कर लूँ, मैं क्रॉस चेक कर लूँ, ये ठीक है, ये गलत तो नहीं है, ये ऐसा तो नहीं है, ऐसा तो नहीं। तो जितनी बार आप डाउट करेंगे, जितनी बार आप ओवर एनालाइज करेंगे, आप खुद ही परेशान होंगे। तो उस चीज़ से बचने के लिए ही मैंने आपको बोला है बार बार नेचर के साथ जुड़ना है। तो जब भी आपको ऐसे लगने लगेगा कि कोई एक प्रॉब्लम है, रिजॉल्व नहीं हो रही या इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन समझ में नहीं आ रहा, तो सरेंडर करना है। सिंपल सरेंडर करके कहना है कि guide me the way, universe help me, guide me the way, और यूनिवर्स आपको हेल्प करेंगे रास्ता क्लैरिटी से दिखाने के लिए। ऐसे में पेशेंस और ऑप्टिमिज्म ही काम आएंगे, जो कि आपकी किसी भी चीज़ को प्रॉपर सोल्यूशन आपके सामने लाकर दे पाएंगे। लेटिंग गो यदा कदा करते रहिएगा, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जब कहते हैं ना छूटती हैं तो हमें ऐसे लगता है थोड़े दिन का दुख तकलीफ, लेकिन जब आप let go करेंगे आपके लिए बहुत बेनिफिट होगा, बिकॉज फिर आप अपने आप को लाइट पाएंगे, हल्का पाएंगे, आप उन विचारों के साथ भरे हुए नहीं रहेंगे। तो ये हो गया हमारा नेक्स्ट year number7 के लोगों के लिए आप मेडिटेशन के लिए क्लियर क्वार्ट्ज की जापमाला, जिसको स्फटिक की जापमाला कहते हैं, उससे जुड़ सकते हैं। आप सेवन चक्रा की जापमाला उससे जुड़ सकते हैं। इसके अलावा आप सेवन चक्रा का कोई भी चीज़ अपने साथ लेकर आएंगे जो आपको मेडिटेशन में हेल्प करेगा, बहुत अच्छा रहेगा। वाइट हाउलाइट, ब्लू हाउलाइट, इनके साथ जुड़ सकते हैं। मेडिटेशन से रिलेटेड जिन क्रिस्टल्स की मैंने बात की है वो भी आपकी लाइफ में आपको हेल्प करेंगे। अब मैं आ जाती हूँ नेक्स्ट नंबर पे, और जो नेक्स्ट नंबर है वो नंबर है number8। 8 नंबर वालों के लिए कीवर्ड्स क्या हैं? तो सबसे पहले तो है अवार्ड्स एंड रिवॉर्ड्स, दूसरा है लॉट ऑफ हार्ड वर्क, और तीसरा है money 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 and money and money everywhere. तो आपके पास बहुत सारे पैसे कमाने के बहुत सारे तरीकों से, बहुत सारी चीज़ों में अबंडेंस के बहुत से चांसेस मिलेंगे, पर उसके साथ एक स्टार लग के आएगा और वो स्टार है कंडीशन अप्लाई। और वो कंडीशन अप्लाई ये है कि अगर आप अपने कंफर्ट जोन में हाथ पे हाथ रख कर बैठे हो तो वो आपका काम नहीं होगा। जैसे कहते हैं ना, हैंडपम्प देखा है? आज के ज़माने के बच्चों ने तो शायद नहीं देखा होगा, लेकिन हैंडपम्प जो होता है ना, उससे पानी निकलता है ज़मीन से। तो जब हम हैंडपम्प चलाते हैं तो उसके बाद पानी आता है। तो सिंपल सी बात यह है, आप जब हैंडपम्प शुरू करते हैं चलाना तो शुरू में खाली होता है, मतलब तीन चार बार में पानी नहीं आता, तीन चार बार के बाद में पानी निकलना शुरू होता है। तो आपको एज number8 अगर आपका अगला साल है तो ये मत सोचना कि मैंने तो कर ली कोशिश तीन चार बार, लेकिन वो तो success नहीं मिली, वो तो नहीं आया, मनी हनी वाली नहीं आई। तो ऐसे में आपको कोशिश रखनी है कंटिन्यूटी में, बिकॉज आपसे number8 मेहनत तो करवाएगा, लेकिन आपको डेफिनेटली अबंडेंस भी साथ में देगा। आपका बिजनेस है, आपका खुद का काम है, कोई नया बिजनेस शुरू कर रहे हो, कंग्रेचुलेशंस, success है। फिर से कहूंगी conditions apply, dependent on how much of an effort you are putting in. अपना एफर्ट डालना छोड़िएगा मत। अपना टू डू लिस्ट रात से ही बनाएंगे, मंथली प्लानर, वीकली प्लानर, किस तरह से आप चीज़ों को प्लान करते हैं उसको प्लान करके चलेंगे तो आपके लिए चीज़ें बहुत अच्छे से ढंग से होंगी। इसके साथ साथ में आप अपने साथ में पायराइट को किसी भी फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैंने तो ये क्लस्टर रखा हुआ है, आप क्लस्टर में, ट्री के फॉर्म में, पेंडेंट के फॉर्म में या फिर ब्रेसलेट के फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं, ताकि वो आपको फोकस दे, वो आपको आपके काम की तरफ अटेंशन दे। और जब आपको लगने लगेगा कि नहीं आराम कर लिया जाए तो वो आपको कहेगा back to work, back to work. मुंह से नहीं बोलेगा लेकिन आपको वो एनर्जी तो वही वाली देगा। आपको लाइफ में और ज़्यादा प्रॉस्पेरिटी मिलेगी, ऑनर्स मिलेंगे, आपको नाम और फेम भी मिलेगा, आपकी एम्बिशंस और बढ़ चढ़ कर बोलेंगे, मतलब आप थोड़ा सा मिलेगा तो आपको लगेगा अभी और चाहिए और चाहिए। तो ये जो और वाला हाई एम्बिशन वाला स्टेट रहेगा वो इस आने वाले साल में काफ़ी हद तक रहेगा। एक चीज़ का और आपको ध्यान रखना है और वो ये ध्यान रखना है कि जितना आप कुछ भी अर्जित कर रहे हैं उससे कुछ परसेंटेज, चाहे दस परसेंट हो, पाँच परसेंट हो, कुछ परसेंटेज आप निकाल के दुनिया के लिए कुछ ना कुछ अच्छा ज़रूर करते रहें, ताकि वो जो मनी का फ्लो है वो कंटिन्यूटी में बढ़ता चला जाए। अगर कोई पुराने लीगल डिस्प्यूट्स चल रहे थे तो पॉसिबल है कि इस साल आपके फेवर में जाएंगे। उसको बहुत मेथोडिकली समझ लीजिएगा, कर लीजिएगा। और वो जैसे कहते हैं ना, हम एक बात बोल कर आते हैं कि अगर ये ऐसा हो जाए तो भगवान जी मेरी मनोकामना पूरी हो जाए तो मैं ये करूँगा, ये करूँगा, तो वो आप भगवान से ज़्यादा आप अपने आप से बोलेंगे कि मेरी ये चीज़ पूरी हो जाएगी तो मैं इन टर्न दुनिया के लिए, सोसाइटी के लिए, गरीबों के लिए, एनिमल्स के लिए, प्लांट्स के लिए, मतलब जिसके साथ आप कनेक्टेड हो उसके लिए आप कुछ ना कुछ ज़रूर अच्छा करेंगे। दो चीज़ों का टेस्ट आपका इस साल रहेगा, एक आपकी लीडरशिप स्किल्स का और एक आपकी पेशेंस का। जैसे कहते हैं ना, 8 नंबर सैटर्न का है, मैनिफेस्टेशन का नंबर है। 8 नंबर हमेशा ये कहता है कि आप आगे बढ़ रहे हो, but at the same time जब हम 8 लिखते हैं तो हम अप, अप जाते हैं, डाउन जाते हैं, अप जाते हैं, डाउन जाते हैं, या बैलेंस के दो तराजू के दो हिस्से, तो दोनों तरह से ही आपको बैलेंस बनाकर चलना है। तो पेशेंस आपकी ज़रूर टेस्ट होगी, बार बार आपकी लीडरशिप स्किल्स टेस्ट होंगी, किस तरह से आप व्यवहार कर रहे हैं अपने सबॉर्डिनेट्स के साथ, अपने लोगों के साथ, अपने आसपास के लोगों के साथ, जो आपके साथ काम कर रहे हैं उनके साथ, या आपके नीचे काम कर रहे हैं उनके साथ। थोड़ा सा इन दो चीज़ों के अंदर तालमेल बनाकर बैठा के रखिएगा, वो आपके लिए बेनिफिट होगा। Last but not the least, आपको माइंडसेट पे काम करना है और हर रोज़ काम करना है, बिकॉज आप जब हम कई बार एक एम्बिशन में घुस जाते हैं ना, तो वो एम्बिशन बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, और वो एम्बिशन आपको एक तरह से एडिक्शन में दे देता है कि मुझे और करना है, और करना है, और कमाना है या और अच्छा चाहिए। बट उसकी बदौलत आप नो डाउट सब कुछ बहुत कुछ अच्छा कर रहे होते हो, पर उसको एंजॉय नहीं कर रहे होते हो। तो कोशिश करिएगा कि टू मच ऑफ एडिक्शन नहीं रहे और माइंडसेट इस तरह से काम करे कि you are here to do some karma and that karma has to bring you the rewards. तो मोस्ट इंपॉर्टेंटली तीन चीज़ें कंप्लीटली अगर मैं बात करना चाहूँगी number8 वालों के लिए, तो जितना ज़्यादा आप ठहराव से मेथोडिकली काम करोगे उतना ज़्यादा आपको बेनिफिट होगा इस साल। जितना ज़्यादा आप हरी में और भागते दौड़ते और सब कुछ लेना है, सब कुछ अचीव करने के मोड में काम करोगे, उतना ही ज़्यादा प्रोग्रेस आगे भागती चली जाएगी आपसे। दूसरी चीज़, ओवर अटैचमेंट आपको किसी चीज़ से नहीं करनी, ना पैसे से, ना खुद से, ना रिश्तों से, ना किसी और चीज़ से। वो कहते हैं ना, एक लेवल ऐसा होना चाहिए न्यूट्रल, आप अटैच्ड टू बी डिटैच्ड, अगर वो पॉलिसी फॉलो करोगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। तो कोई भी पार्ट मैनिफेस्टेशन का अगर आप अपनी लाइफ का पार्ट इस साल बनाएंगे, चाहे वो 369 है, फाइव बाई फाइव मेथड है, या कोई भी बहुत सारे तरीके होते हैं जिनसे हम मैनिफेस्ट करते हैं, उन सबसे रिलेटेड चीज़ों को अगर आप अपनी लाइफ में इस साल इम्प्लीमेंट करते हैं तो आपको रिजल्ट्स बहुत जल्दी मिलेंगे। वेल, मैनिफेस्टेशन के लिए 11/11 पोर्टल तो खुल ही रहा है, जो कि एक पूरे महीने का है। उस टाइम भी आप अपने आप की बहुत सारी चीज़ें मैनिफेस्ट कर पाएंगे। I wish you all the very best. आप पूछेंगे मैम हमारे लिए तो कोई आपने क्रिस्टल ही नहीं बताया, तो सबसे ज़्यादा आपको जो हेल्प करेगा वो करेगा पायराइट। और जब आपको पीस ऑफ माइंड चाहिए होगा तो एमेथिस्ट की हेल्प ले सकते हैं आप। एमेथिस्ट आपको हेल्प करेगा पीसफुल स्लीप से। और मैनिफेस्टेशन के लिए आप श्री यंत्र को यूज़ कर सकते हैं।
और चाहे वो पायराइट का श्री यंत्र हो या ग्रीन एवेंचुरिन का कुबेर यंत्र हो, इन दोनों में से आप कोई भी अपनी लाइफ का पार्ट बनाएंगे तो वो दोनों ही आपको इस साल में मैजिकल रिजल्ट्स देने वाले हैं। I wish you all the very best and God bless you. Wishing you a very very happy new year ahead. God bless.